दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किसानों की भूख हड़ताल का समर्थन किया। पार्टी दफ्तर में आयोजित उपवास कार्यक्रम में शामिल होकर उन्होंने दावा किया कि केंद्र के कृषि कानून को देश में महंगाई और बढ़ेगी।
इससे पहले आम आदमी पार्टी के दफ्तर पर उपवास रख किसानों का समर्थन किया गया, जिसमें डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया समेत आम आदमी पार्टी के कई नेता दिखाई दिए। सीएम केजरीवाल भी इस उपवास धरने में पहुंचे और कृषि कानूनों को लेकर मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला।
आदमी पार्टी शुरू से किसानों के साथ है, किसान आंदोलन का समर्थन करती रही है। कह रहे हैं कि ये आतंकवादी हैं, किसान आतंकवादी हैं। कह रहे हैं कि किसान देशद्रोही हैं, किसान टुकड़े टुकड़े गैंग हैं। कह रहे हैं कि किसान चीन और पाकिस्तान के एजेंट हैं। ये जो किसान बैठे हैं ना, इन्हीं लोगों के भाई, इन्हीं लोगों के बेटे चीन और पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर देश की सुरक्षा कर रहे हैं। के खिलाफ है। इस कानून के आने से बेइंतहा महंगाई बढ़ेगी। इस कानून के अंदर महंगाई बढ़ने का लाइसेंस दिया गया। महंगाई बढ़ना एक तरह से कानूनी जाम।
उधर पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने केजरीवाल के उपवास को नौटंकी बताया और कहा कि वो अपनी पार्टी के चुनावी एजेंडे को बढ़ाने के लिए झूठ और झूठे प्रचार का सहारा ले रहे हैं। वो महज नाटक कर रहे हैं। क्या आपको कोई शर्म नहीं है? ऐसे समय में जब हमारे किसान आपके शहर के बाहर की सड़कों पर ठंड का सामना कर रहे हैं और अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं, आप ये सोच रहे हैं कि मौके का कैसे ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाया जाए। वहीं भगवंत मान पर भी कैप्टन ने तंज कसा और उन्हें गंभीरता से नहीं लेने की बात कही, तो भगवंत मान ने भी कैप्टन पर पलटवार किया। कुल मिलाकर किसानों के मुद्दे पर नेता पंजाब की सियासत को ध्यान में रखकर बयानबाजी कर रहे हैं ताकि ये साबित कर सकें कि किसान के लिए उनकी पार्टी ही सच्ची हितैषी है।